दोस्तों, आज हम बनाएँगे आंवले का टेस्टी और चटपटा अचार, जिसको बनाना बहुत आसान है और इसको बनाने में बहुत समय नहीं लगता है और ये बहुत ही लाभदायक है। तो देखिए, हमने आंवला लिया है, इसे हम धुल लेंगे। अब मोमो स्टैंड लेंगे, उसमें हम इसको बॉईल करेंगे। तो मोमो स्टैंड पर हम एक एक पीस आंवला रखेंगे ताकि नीचे भाप से आंवला पूरा अच्छी तरीके से पक जाए। और अब इसको हम कवर कर देंगे। इसे फुल फ्लेम पे पकाएँगे पाँच से छः मिनट के लिए और पाँच से छः मिनट में भाप से ये अच्छी तरीके से पक जाएगा। तो चलिए इसको हम चेक करते हैं। तो छः मिनट हो गए हैं और अब आंवला हम चेक करेंगे। तो एकदम अच्छे से टूट रहा है। इसे हल्का ठंडा करके धूप में डाल देंगे। तो वन एंड हाफ डे के बाद हमारा आंवला कुछ इस तरीके से सूखेगा। अब इस आंवले से हम पिकल तैयार करेंगे। तो एक कढ़ाई मस्टर्ड ऑयल गरम करेंगे, सौ एम एल मस्टर्ड ऑयल और रतन जोत लेंगे पाँच ग्राम, इसे गरम कर लेंगे। अब रतन जोत को छान लेंगे और इसे साइड कर लेंगे और तेल को हल्का ठंडा होने देंगे। तब तक इन स्पाइसेस को हम तैयार करेंगे। कलौंजी, नमक, लाल मिर्ची, जीरा, सौंफ, पीली सरसों और मेथी। तो हम सौंफ को रोस्ट करेंगे। सौंफ को भून कर ठंडा कर लेंगे और अब कलौंजी भूनेंगे। तो 10 ग्राम कलौंजी हम लेंगे, इसे भून लेंगे और लाल मिर्च को धूप में सुखाकर पाउडर तैयार करेंगे। इसे मिक्सिंग बाउल में निकाल लेंगे और अब हम इसमें सौंफ को भी पाउडर करेंगे। तो मिक्सर ग्राइंडर में फाइनली ग्राइंड करेंगे और अब हम इसमें जीरा, मेथी इसे और पीली सरसों को डालेंगे और पाउडर तैयार करेंगे। तो हमारा पाउडर रेडी हो गया है। इसे मिक्सिंग बाउल में डालेंगे और मिक्स कर देंगे। इसमें हम कलौंजी डालेंगे, इसमें हल्दी डालेंगे दो टेबलस्पून और नमक डालेंगे स्वादानुसार। इसे मिक्स कर लेंगे। अब एक मिक्सिंग बाउल में सूखे हुए आंवले के पीसेस को लेंगे और इस मसाले को इसमें मिक्स करेंगे। आंवला का अचार बनाने में जो मसाला हमारा बचेगा उससे हम दूसरे मसाले को भी तैयार करेंगे। तकरीबन दो से तीन टेबलस्पून मसाला हमारा बचेगा। और अब हम इस पे आंवला मसाला, आंवला और मसाला ऐसे ही तह दर तर लगाते जाएँगे और सबसे अंत में हम तेल को इस पे डालेंगे। तेल हल्का सा गर्म होना चाहिए, बहुत ठंडा नहीं होना चाहिए।
इसे मिक्स कर लेंगे और सूखे स्पून से घुमा देंगे। आंवले का अचार जब भी निकालेंगे हम तो सूखे स्पून से ही निकालेंगे और इसे अब हम जार में रख देंगे। तो हम इसका नमक टेस्ट करेंगे, एकदम परफेक्ट है। इसे जार में हम रख कर धूप में तीन दिन के लिए रख देंगे ताकि ये अच्छे से पक सके और पकने के बाद इसको हम अच्छे से खा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, लाइक करिए मेरी इस रेसिपी को।